हेलो फ्रेंड्स वेलकम टू माई चैनल फ्रेंड्स जैसा कि आप सब जानते हैं सैनिटाइजर मार्केट में नहीं मिल रहा है तो ऐसे में हम घर पर ही एफेक्टिव सैनिटाइजर तयार कर सकते हैं यह सैनिटाइजर बहुत ही कम खर्चों में 8-10 रुपे के खर्च में ही तयार हो जाएगा और यह उतना ही इफेक्टिव है जितना की मार्केट वाले हैं तो चैनिटाइजर बनाते हैं होममेट सैनिटाइजर इसके पहले अगर चैनिल पर पहली बारा है तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर प्रेस केज़ेगा आने वाली नोटिफिकेशन के लिए पैनिटाइजर बनाने के लिए सबसे पहले हमें चाहिए 1 लीटर पानी एक लीटर मेजर्मेंट के लिए मैंने एक लीटर वाले बोटल में पानी भर कर रखा हुआ है और इसको हम गर्म करने के लिए डालेंगे और इसके साथ ही हमें चाहिए सो ग्राम नीम के पत्ते इसे हमने दोगर अच्छ से शाफ एकशाल कर लिया है और इसे हम पतीले में डालेंगे मिजिए फ्लेम पर और इसके साथ हमें हमें चाहिए 10 तूलसी के पत्ते अगर पत्ते थोड़े से छोटे हों तो आप थोड़े से ज्यादा ले लिजे तो इस तरह अब हम मिडियम फ्लेम पर गैस को अन करेंगे और इसमें हम एक लिटर पानी को डालेंगे तो सबसे पहले हम फ्लेम को अन करके एक लिटर पानी हम गैस को डाल देते हैं इस पानी को हमें तब तक उबानना है जब तक कि ये 700-700 ग्राम पानी न बच जाए घर पे सनिटाइजर बनाने के आई ये सबसे अच्छा तरीका है और ये नुश्का मेरा नहीं है बाबा रामदेव ने बताया है मैं सिर्फ इसे बना कर दिखा रही हूँ तो बस तुलसी के पत्ते को हम डाल देते हैं पानी में उबनने के लिए और इसके बाद हम तुलसी के पत्ते को भी इसी में डाल देंगे निम के पत्ते और तुलसी के पत्ते अंटिबेक्टिरियल होते हैं इसके लिए हम इसे सैनिटाइजर की रूप में यूज कर सकते हैं, और जिस तरह वो सैनिटाइजर यूज करते हैं sourire estm तो इसे हमें तब तक उबालना है मेडियम फ्लेम पर जब तक कि ये पानी 7500 ग्राम न बच जाए अगर उसे बाइचांस किसी गलती से थोड़ा सा कम हो गया यानि 600 ग्राम जैसा बचा तो इसे कोई नुक्षान नहीं है और इसके साथ जब तक ये पानी उबलता है तब तक हम हम इसे सामाश के नहीं है पित किरी 10 ग्राम कहते है और कि वुपटर पीश कर म सरी पाहध तक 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 कम सलगते यमिभी पाहध消 पित कर तक कम को भी यह स्टाभार में थेरा निसे द環िखी कशल कर सबस्याम और यह नहीं हैं सुरक्षित भी है और COVID-19 को दूर करने में भी ये मदद करेगा और जिस तरह मार्केट में सैनिटाइजर की कमी हो रही है उस तरह ये सैनिटाइजर आप बहुत ही सस्ते में तयार कर सकते हैं और बिल्कुल ये सुरक्षित है और तो चलिए जब तक हम उबालते हैं पानी जब सा हाड है इसके लिए हम इसे पूट लेंगे पहले उसके बाद हम इसके पाउडर को तयार करते हैं लगबग 10-12 मिनट पकाने के बाद कुछ इस तरह से पक गया है और आप देख सक रहे हैं कि ये अच्छे से पक गया है तो आप हम इसे फ्लेम को बंद कर देंगे और इसे ह हम झान लेंगे छानने के लिए एक चैशनी का हम यूज करेंगे और इसके बाद हम इसे छान लेंगे यूजार इसमें कुछ इनि शिर्पत्ते हैं इसलिए हमें इससी तरह छान लेना है कपड़े में छानने की ज़रुरत नहीं है और बस अब हमें इसमें कपूर 10 ग्राम और ये फिट किरे को हमने पीछ लिए के पावडर बना लिये हैं दोनों 10-10 ग्राम हैं और इस दोनों को हमें इसमें मिक्स कर देना है करके हमें इसे छोड़ देना है और इसके लिए हमें एक स्पूल की जनुरत है इसे मिक्स करके अच्छे से बस इसे हमें रहने देना है जब ये थंडा हो जाएगा तो हम इसे फिर से छान लेगे और छान कर किसी भी गॉटल में हम इसे रख सकते हैं और जब भी आप बहर जाएं तो आप इसको यूज़ करें बस हमें इसे ये तयार है बस इसको हमें इसे ठंडा रख करने के लिए रख देना है और इसके बाद हम कुछ इस तरह से बोटल ले लेंगे कोई भी सैनिटाइजर का बोटल होगा तो आप इसमें ले सकते हैं और इसमें डाल कर आप यूज़ कर सकते हैं बस तयार है सैनिटाइजर आपका इसको बस ठंडा करना है और फिर ये यूज़ करने के लिए रड़ी है तो उम्मीद करती हूँ कि आपको ये सैनिडाइजर का रेमिडी अच्छा लगा होगा और अगर अच्छा लगा है तो लाइक जरूर कीजेगा, कमेंट जरूर कीजेगा कोई भी क्वेस्टेन आपके मन में अगर आता है तो आप मुझसे पूछ सकते हैं और ये बाबा रमदेव ने बताया है इस रेमिडी को, तो आप नेट पर भी आप इसे देख सकते हैं मैं इसे बना कर दिखाई हूँ कि ये इस तरह से तयार होगा तो अगर आपको अच्छा लगा है तो आप लाइक कमेंटर से आप जरूर कीजेगा जैसे कि बहुत ज्यादा लोगों तक ये पहुँच सके और उन्हें इसका पाइदा मिले तो मिलती हूँ ऐसे ही कुछ और और क्रोना वाइरस बचने के लिए ये आपको मदद करेगा तो चलिए मिलती हूँ ऐसे ही और मेरे चैनल पर तो रेमिडी नहीं आती है बलकि मैं रेसिपी लाती हूँ तो इजी और टेस्टी रेसिपी के लिए जूड़े रहिए एनेस होम टिप्स के साथ और खबरी पर भी आप मुझे सुन सकते हैं वहाँ पर भी मैं वहाँ का कॉंटेंट अलग रहता है आप वहाँ पर भी देख सकते हैं वहाँ मैं हेल्थ से जूड़े रेमिडी डालती हूँ अगर आपको अच्छा लगता है तो मुझे वहाँ भी फॉलो कर लेजिएगा और सबस्क्राइब करके बेल आइकन जरूर प्रेस किजिएगा यूट्यूब पर भी और वहाँ भी फॉलो करके आप वहाँ भी बेल आइकन प्रेस कर सकते हैं अगर आपको अच्छा लगा हो तो मिलती हूँ सुरक्षित रहिए साधन रहिए और हाथ धोते रहिए और जब भी बाहर जाए तो सैनिटाइजर को साथ जरूर ले जाए बिलकुल ले जाना न भूले और मास्क यूज कीजिए और सेट रहिए मिलके थैंक यू पहूँ थैंक यू चाले जब रहिए जाए यू